Hey everyone, welcome back to our channel. तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे chapter 3 जो है private public and global enterprises. जानेंगे कुछ कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और साथ ही मिलेंगे पूरे चैप्टर को ओवरव्यू, ताकि जब आप पढ़ना स्टार्ट करें तो आपको समझ में आ जाए किस किस एरिया में फोकस करना है। एक पॉइंट बोलना चाहता हूँ कि पढ़ना तो आपको पूरा ही है, Important topic इसलिए मैं बता रहा हूँ ताकि उस उस एरिया में आप ज़्यादा फोकस कर सको, ताकि जो एग्ज़ाम में प्रोडक्टिविटी है होगा रिवीजन के टाइम, आपका एग्ज़ाम के टाइम वो ज़्यादा अच्छा हो सके। ठीक है, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करें तो हम लोग पिछले चैप्टर में ये देखे थे कि पांच तरह के फॉर्म्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हमने पढ़े थे। ठीक है, वो सारे के सारे आपके private सेक्टर में आते हैं। ठीक है, इस वीडियो में हम लोग private सेक्टर और public सेक्टर दोनों ही देखेंगे। ज़्यादा फोकस public सेक्टर पे होगा क्योंकि private सेक्टर वाला जो जो फॉर्म्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है वो हम लोग ऑलरेडी चैप्टर 2 में देख चुके हैं। ठीक है, साथ ही में हम लोग देखेंगे कुछ मल्टीनेशनल कंपनीज जैसे ग्लोबल एंटरप्राइजेस, उसके फीचर्स, मेरिट्स, डिमेरिट्स, फंक्शंस किस टाइप के हैं। ठीक है, साथ ही में एक जॉइंट वेंचर है वो भी देखेंगे। ठीक है, तो ये सारी चीज़ हमें इस चैप्टर में देखने को मिलेंगे। स्टार्ट करते हैं एक चार्ट से जो एनसीईआरटी की बुक में दिया गया है। ये रहा, यहाँ पे इंडियन इकोनॉमी है। इंडियन इकोनॉमी में public सेक्टर, private सेक्टर दोनों टाइप ऑफ सेक्टर है, दो टाइप ऑफ सेक्टर है। Public सेक्टर में फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो डिपार्टमेंटल अंडरटेकिंग, स्टैट्यूटरी कॉरपोरेशन और गवर्नमेंट कंपनीज। वहीं private सेक्टर में बात करें तो sole proprietorship, partnership, joint Hindu family, cooperative company. Company मतलब जॉइंट स्टॉक कंपनी जो हमने पिछले वीडियो में देखा था, और जॉइंट स्टॉक कंपनी में public लिमिटेड, private लिमिटेड और एक मल्टीनेशनल कंपनीज। ठीक है, इतने सारे चीज़ हमें पढ़ने हैं इस चैप्टर में। ठीक है, जिसमें से private सेक्टर का आधा काम तो हम लोग पिछले चैप्टर में ही कर चुके हैं, तो बचा क्या क्या बचा आपका इस कंपनी के अंडर public लिमिटेड, मल्टीनेशनल कंपनीज यानी कि कंपनी पूरा, और इधर public सेक्टर में पूरा डिपार्टमेंट अंडरटेकिंग क्या है, स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन क्या है, गवर्नमेंट कंपनीज क्या है, ये सारे पढ़ेंगे। अब आपको फोकस किस में करना है? फोकस आपको मेनली public सेक्टर में करना है, ठीक है, इस चैप्टर में, और मल्टीनेशनल कंपनीज में करना है। ठीक है, मैंने एक ब्रीफ आइडिया दे दिया, अब स्टार्ट करते हैं। अब नीचे आते हैं तो सबसे पहले देता है डिपार्टमेंटल अंडरटेकिंग क्या है। ठीक है, डिपार्टमेंटल अंडरटेकिंग की कुछ कुछ फीचर्स हैं यहाँ पे।
ठीक है, मेरिट्स है, मैंने आपको बता दिया कि लिमिटेशंस तो छोड़ के जाना ही नहीं है एग्जाम में, लिमिटेशंस को छोड़ना ही नहीं है, ठीक है। और एक बात और, ये पूरा का पूरा चैप्टर ही इंपॉर्टेंट है, इसमें छांटने को ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी जहाँ तक बात है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का तो मैं आपको बता दूँ, इस चैप्टर में जो पब्लिक अंडरटेकिंग है उसका फीचर्स और लिमिटेशंस ये इंपॉर्टेंट है सारे के सारे टॉपिक्स में, ठीक है, बता दिए आपको। अब नीचे आते हैं स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशंस का। स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशंस वो होते हैं जो स्पेशल एक्ट के थ्रू बनते हैं। एक्ट ऑफ पार्लियामेंट, किसी भी act, special act of parliament के थ्रू उस कॉर्पोरेशन को बनाया जाता है और उसी एक्ट में उसका रूल्स रेगुलेशंस बताया जाता है जिससे वो कॉर्पोरेशन चलता है, ठीक है। एक ब्रीफ आइडिया मैंने दे दिया। अब यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि इसमें भी फीचर्स दिए गए हैं, मेरिट्स दिए गए हैं और लिमिटेशंस दिए गए हैं। फीचर्स और लिमिटेशंस पे ज़्यादा ध्यान देना है। अब गवर्नमेंट कंपनी, ठीक है, गवर्नमेंट कंपनी पे आते हैं तो गवर्नमेंट कंपनी में यहाँ पे लिखा हुआ है, ये पुराना एनसीईआरटी का बुक है तो इसमें इंडियन कंपनीज एक्ट 1956 जो कि अब 2013 हो गया है, ठीक है। तो अगर आपके पास एनसीईआरटी को छोड़ के कोई और बुक है जो अपडेटेड है तो उसमें 2013 लिखा हुआ मिलेगा आपको, ये 1956 नहीं मिलेगा, ठीक है। अब बात क्या आएगी तो गवर्नमेंट कंपनी का फीचर्स और लिमिटेशंस, ठीक है। इसमें अगर हम लोग कुछ कुछ लिमिटेशंस की बात कर लें तो देख लेते हैं। Since the government is only the shareholder in some of companies, it evades constitutional responsibility which a company financed by government and should not answerable to parliament, ठीक है, and should and it is not answerable directly to the parliament. The government being the sole shareholder, the management and administration rest in the hand of government. The main purpose of government is government company registered like other is defeated, ठीक है। ये तीन चार, ज़्यादा नहीं, तीन चार ही हैं जो एग्ज़ाम में आते हैं। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात आ जाता है ये कि changing role of public sector, public sector का चेंजिंग रोल यहाँ पे 1990, ठीक है, 1990 से पहले और 1990 के बाद, यहाँ पे क्वेश्चन भी दिया गया है आपका नीचे, 1991 सॉरी, यहाँ पे लिखा है describe the role of public sector before 1991, ठीक है, 1991 के पहले पब्लिक सेक्टर का क्या रोल था, लॉन्ग आंसर क्वेश्चन है। तो यहाँ पे चेंजिंग रोल के जो टॉपिक है ये इंपॉर्टेंट के अंदर आते हैं, ठीक है। कहाँ गए, ये रहा changing role of public sector, इसको बस आपको एक बार रीड मारना है और कुछ नहीं करना है, ठीक है। एक बार रीड मारने से आपका काम आधा से ज़्यादा हो जाएगा। डेवलपमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर, रीजनल बैलेंस, ठीक है। अब आपको ब्रीफ ब्रीफ बताते हुए जाते हैं, एक दो पॉइंट ही बताते हैं। डेवलपमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर, गवर्नमेंट का मेन फोकस ये रहता है कि वो इंफ्रास्ट्रक्चर जो इकोनॉमी का है वो बिल्ड करे, इन्वेस्ट करे अलग-अलग एरियाज़ में अपने कंपनी के थ्रू, ठीक है। रीजनल बैलेंस ये है कि किसी भी तरह का डिस्क्रिपेंसीज या फिर डिस्क्रिमिनेशन ना रहे, भेदभाव ना रहे रिलीजन के ऊपर। आपको पता ही है इंडिया में बहुत सारे रिलीजन्स एग्जिस्ट करते हैं, तो फोकस रहता है गवर्नमेंट कंपनी का कि अगर किसी भी आदमी को रिक्रूट कर रहे हैं तो उसमें कोई भी भेदभाव नहीं होना चाहिए, ठीक है। इकोनॉमिक्स ऑफ स्केल, ठीक है। इकोनॉमिक्स ऑफ स्केल में ये कहा गया है कि आ, किसी के पास एडवांटेज है, यानी कि गवर्नमेंट के पास एडवांटेज है कि वो लार्ज स्केल में प्रोडक्शन कर सके और गवर्नमेंट के रिसोर्सेज को यूज़ कर सके, जिससे आपका बेनिफिट ये होगा कि सस्ता में सामान बनेगा, ठीक है, और और कम दाम में आपको सेल किया जाएगा। Sorry, check over concentration of economic power. इसमें क्या लिखा हुआ है कि गवर्नमेंट Public कंपनी का ये भी रोल है कि वो देख करे, देख, दे, ऐसा देखे आपका इकोनॉमी में कि किसी भी तरह का मोनोपोली तो नहीं क्रिएट हो रहा है कोई पर्टिकुलर इंडस्ट्री में। हो सकता है एक ही दो कंपनी है जहाँ पे वो अपना हिसाब से प्राइस चार्ज कर रहा है, अपने हिसाब से प्रोडक्शन कर रहा है, तो ऐसा ना हो, एक हेल्दी कंपटीशन बना रहा है मार्केट में, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स आपको देखने को मिलेंगे इसमें, तो पढ़ लेना अच्छे से। अब आगे बात करें ग्लोबल एंटरप्राइजेस की। ग्लोबल एंटरप्राइजेस मल्टीनेशनल कंपनीज को ही कहते हैं, ठीक है। इसमें क्या है कि बहुत सारे मल्टीनेशनल कंपनीज का मतलब यही होता है कि वो एक से ज़्यादा नेशन में काम कर रहे हैं, ठीक है। अब इंडियन इकोनॉमी में आपको तो पता ही है कि अभी मल्टीनेशनल कंपनीज बहुत सारे हो गए हैं जो आ गए हैं। इसके फीचर्स, मेरिट्स, डिमेरिट्स सारे कुछ इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। डिमेरिट्स, मेरिट्स इस बुक में दिए गए नहीं हैं, लेकिन आपके अगर global enterprise है तो इसके फीचर्स, मेरिट्स और डिमेरिट्स सुपर डुपर इंपॉर्टेंट है। ये पूरा टॉपिक आपको अच्छे से पढ़ना है, इसमें कुछ भी स्किप नहीं करना है, ठीक है। अब यहाँ पे फीचर्स दिए गए हैं, फीचर्स के बारे में कुछ कुछ बात कर ले ब्रीफ में। तो ह्यूज कैपिटल रिसोर्सेज, सही बात है, कोई मल्टीनेशनल कंपनी तो उसका operation more than one nation है, तो ऑब्वियसली उसका कैपिटल रिसोर्सेज अच्छा खासा होगा। सेकंड है फॉरेन कोलेबोरेशंस, अलग-अलग कंट्री में वो ऑपरेट कर रहा है तो फॉरेन कोलेबोरेशंस उसके बहुत सारे कंपनीज के साथ होंगे, private Public जो भी हो, गवर्नमेंट के साथ। थर्ड है advancement of technology, technology advance होंगे क्योंकि मल्टीनेशनल कंपनी ऑब्वियस बात है अगर वो कम्पीट, उसको कम्पीट करना है तो उसको अपना नया नया इनोवेशंस दिखाना ही पड़ेगा।
इनोवेशन से सेकंड फोर्थ पॉइंट भी यही है, प्रोडक्ट इनोवेशंस, ठीक है। तो ये सारे फीचर्स हैं आपके ग्लोबल एंटरप्राइजेस के, ठीक है। आते हैं जॉइंट वेंचर्स में। जॉइंट वेंचर्स क्या होते हैं, सबसे पहले ब्रीफ में जानते हैं। जब एक या एक से एक या एक से अधिक कंपनी या फिर दो कंपनी, ठीक है, एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के अंडर एक दूसरे के साथ कोलैबोरेट करते हैं, हाथ मिलाते हैं अपने म्यूचुअल बेनिफिट के लिए, तो उसको जॉइंट वेंचर कहते हैं, ठीक है। अब हो सकता है कि वो private भी हो सकता है, ग्लोबल एंटरप्राइजेज भी हो सकता है, Public enterprise भी हो सकता है, ठीक है। म्यूचुअल बेनिफिट के लिए हाथ मिलाते हैं, ठीक है, तो उसको हम लोग जॉइंट वेंचर करते हैं, दो कंपनी। अब जैसे यहाँ पे भारती एंड एयरटेल, तो हम लोग भारती एयरटेल कहते हैं, तो ये जॉइंट वेंचर है, ठीक है। 2005 में आया था, ये केस है, आप चाहे तो पढ़ सकते हैं अगर आपको और अच्छे से मतलब समझना है तो प्रैक्टिकली। अब यहाँ पे लिखा है एक पॉइंट, यहाँ पे हाईलाइट नहीं किया है डार्क में, a joint venture company can be formed in any of the following ways. ये वाला आप एक बार पढ़ लीजिएगा। बहुत तारे, बहुत सारे तरीके से जॉइंट वेंचर कंपनी को फॉर्म किया जा सकता है, ठीक है। जैसे दो आदमी एक दूसरे का शेयर सब्सक्राइब कर लिया, ठीक है, दो पार्टी है, इसका बिजनेस इनकॉर्पोरेट हुआ इंडिया में, वन पार्टी ट्रांसफ़र कर दिया नया बिजनेस अदर को, इस तरीके से। Promoter share holder Indian company का, ठीक है, अगर वो नॉन रेसिडेंट है तो वो चाहता है जॉइंटली कैरी करे बिजनेस, ये सारी चीज़ यहाँ पे लिखे गए हैं, ठीक है। अब यहाँ पे बेनिफिट्स आगे दिया गया है, मुझे लगा नहीं दिया गया लेकिन दिया गया है। बेनिफिट्स भी है इसका, बेनिफिट्स पढ़ना है, यानी कि आपको ग्लोबल एंटरप्राइजेस, ठीक है, प्लस जॉइंट वेंचर पूरा पढ़ना है, इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, ठीक है। अब बेनिफिट्स की कुछ कुछ बात कर ही लेते हैं। इंक्रीज रिसोर्सेज एंड कैपेसिटी, हो सकता है दो आदमी मिलते, जब दो आदमी, दो से ज़्यादा आदमी या फिर एक आदमी से ज़्यादा आएंगे तो उसका रिसोर्सेज भी बढ़ेगा, कैपेसिटी भी बढ़ेगा, टेक्नोलॉजी का एक्सेस होगा। हो सकता है एक आदमी के पास टेक्नोलॉजी अच्छा है, दूसरा आदमी के पास टेक्नोलॉजी अच्छा नहीं है, तो टेक्नोलॉजी का एक्सेस भी मिलेगा उसको। नया नया इनोवेशन होगा, दो आदमी मिलके अच्छा अच्छा प्रोडक्ट इनोवेट कर सकते हैं। ये सारे चीज़ें दिए गए हैं। बेसिक है इलेवन का business studies कोई हार्ड नहीं है, बेसिक बेसिक चीज़ दिया गया है जो आपको बस ध्यान रखना है। एक बार रीड आउट कीजिएगा, खुद से पॉइंट बना के लिखिएगा, वही एग्जाम में लिखिएगा। देखिए एग्जाम में लिखना है तो ये पॉइंट का जो लिखा है एस्टेब्लिश्ड ब्रांड नेम, ये आपका बुक का हो तो अच्छा है, जो अंदर का जो लिखते हैं आप जो भी हो वो आप अपने वर्ड में लिख सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि जो यहाँ बोला है वही लिखना है, ऐसा कोई रिजिडिटी नहीं है। पॉइंट्स कोशिश कीजिए कि सेम हो, अलग भी हो सकता है, कोई बात नहीं, लेकिन ट्राई कीजिए कि एन सी ई आर टी बुक का पॉइंट्स रहे तो आपको वो ज़्यादा बेनिफिट करेगा और कोई बात नहीं है।
तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, भूलिएगा मत। ये था पूरा ओवरव्यू, साथ ही में इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो आपको ज़्यादा फोकस करना है पढ़ते समय। होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching your need. अभी और भी वीडियोज़ आएंगे तो स्टे ट्यून्ड।